आज हम बात करते हैं विड़ा रेक्टिफायर की लेटेस टाक अबाउट रेक्टिफायर तिरुड़े रेक्टिफायर जो होता है एडिवाइस विज कनवर्स एसी इंटू डीसी जस्त आप इसको यूँ समझें विटा जैसे आप सब मोबाइल का चार्जर यूज करते हैं हमारा जो मोबाइल है वाक्स उन डीसी उसमें बैटरी होती है बैटरी की विज़े से वो काम करता है और बैटरी हम डीसी करती है लेकिन जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज करते हो चार्ज करते हो जो में स्विच होता हो तो चार्जिंग करते है उसके अंदर एक क्या हुँ ठेक है अगर मैं रैक्टिफायर के प्रिंसीपल की बात करूँ अगर अगर हम रैक्टिफायर के प्रिंसेपल सिधा सिधा इस पीटा इस वर्किंग इस बेस्ट औन दा डायोड डायोड में दो तरीके की बाइसिंग पड़ी आपने फोर्वड बाइसिंग अडे रिवर्स बाइसिंग तो सीदी सी बात है कि इस वर्किंग बेस्ट उन तफेक्ट देट कि यह डायोड ओफर्स स्माल रेजिस्टेंस इन फोर्वड बाइसिंग इन फोर्वाइस चूल्ड है फोर्वड बाइसिंग यह इसके वर्किंग अगर फोर्वड बाइसिंग यह इसके उफर करेगा तो बहुत सारा करेंट उस में से कर जाएगा और अगर रिवर्स भाइसिंग पढ़ाया था तो हाई रिजिस्टेंस ओफर करेंगा अलमुस्ट नेगलीजिवल करन्ट फ्लो करता है इसके अंदर से थीक है दो तरीके के रेक्टिफायर होते हैं वन इस यौर हाफ वे रेक्टिफायर अनदर वन इस यौर फुल मैंने अभी कहा कि जो डायोड होता है ठीके ना अल्टिमेटली वही रेक्टिफिकेशन का गाम करता है इसके अंदर एक तो सिंगल डायोड यूज़ किया जाता है ओनली वन डायोड इस यूज़़ वन डायोड इस यूज़़ ठीक है क्या होता है इसके इसके अंदर देख transformer you know it has two coils one was primary coil another one was secondary coil 12th glass से पढ़ाया आपने और secondary में number of turns मेंने कम कर दिये और अगर number of turns कम कर दो बिटा तो फिर ये क्या बन जाता है आपका step-down transformer बन गया it is step-down अभी दो मिट बाद बाद करूँगा मैं आप से साथ कि भाई step-down transformer क्यों यूज कि हमने ओके step-down transformer हो गए विटा जिस भी AC signal को कि यह AC का सिंबल है पहले पता है तब दिखा दो विटा जिस भी AC signal को हमने करना है उसको किसके साथ जोड़ देते हैं अब डा प्राइमरी कॉइल के साथ जोड़ते हैं इस इस सिंगनल कि टू बी रेक्टिफाई ऑग करना होता है ठीक है उसको यहाँ जोड़ दें घ्डा और आप सारा का सारा जो काम है जो सिंगा है कि डायूट है जब यादोगा यह पी टाइप होता है एंड टाइप होता है ठीक है हमरे बास टायूट है यहां पर हमारी क्या होती प्रीटा लॉड रिस्तेंस होती लॉड दॉट कि तना काम करते हैं यह क्या हो गया है मेरा लूड रीस्टेंस ओगया और इसके अक्रोज जो कुछ आईगी वही वूल्टेस मेरे लिए किसका काम North reference में तो अच्छी यह हैं यह देके बातें तो हम एक ईकिये मिलाब सिंपल सर्क Film सर्कित ताइग्राम महान से मैं इनपुत देता हूँ मैं इनपुत दिखा रहा हूँ आपको यह इनपुट है और यह क्या आपकी आपकर अपड़ गाउट 아닌 यह टाइम अआपकी माल निजी तो अम इंपुट थे रहे हैं यह इंपुट है अब देखिए आउटपूट कैसी मिलेगी तो क्यों अब बात करेंगे आपके साथ आउटफुट वोल्टेज की तो हम पर्टिकुलर इंटर्वल्स की बात करेंगे जैसे माले सी जीरो से लेकर यहां पर टी वाइटू टाइम आईए आदिसाय की लोगी ना टी वाइटू यह मैं बना देता हूँ जीरो से टी वाइटू तक हमारे पास क्या आएगा ऐसे बिटाए यहां पर देखो टी वाइटू से टी तक क्या आएगा लाइक दिस यह अमने देखते जाना है ऐसे मैंने क्या बना लिए इंटर्वल्स बना लिए मुस्कान यह बंद करो वही अपना ओडियो तो हम क्या करेंगे अब देखो सब्सक्राइब कर देता हूं मैं यह तो यह होता कि मुझे लगता कि आपको कुछ पूछना होगा तो फिर दिक्कत होगी इसलिए नहीं करता हूं सब्सक्राइब इसे इंटर्वल्स बना लिए हमने ठीक है अब मालो क्या होगा बिटा कि यहां पर क्या है पॉजिटिव आप साइकिल आए नहीं पहली बात स्टैप डाउन क्यों यूज किया हमने स्टैप डाउन इसलिए यूज किया क्योंकि यहां पर तो आप एसी में इसी सप्लाइब प्रेश पर रखिया आपने जो कि हम धोती है ऑगे और यहां पर क्या है आप डाइवक यूज कर रहा है डाइवक मैं अगर हाइए वोल्टेज को लो एसी वोल्टेज में कनवर्ट करता था ठीक है तो अगर ध्यान हो तो जो transformer था, इस working was based on mutual induction के की आपका जो transformer काम करता था फ्या event कैने था वा उन एक होता था, फ्या उन फ मिट्व्य करते था आप क्या होता था इस हो इसे हो जखेंट कॉल या एक करते हैं। This is mutual induction. So, आप क्या होगा आपका? यहाँ plus होगा, यहाँ पर क्या होगा? बता हो, plus आप पर माइनस आपका? mutual induction की जासे? Minus. यहाँ पर क्या होगा? minus आपका? यहाँ पर क्या होगा, बता? plus आपका? और अगर अब भी minus होगा, तो तो थेखो, तो इस नेगेटिव स्कनेक्टेट विद डायोड पी टाइब टीस दायोड इस फोरवड और रिवर्स बैस रिवर्स बेस हो गया ठीक इंठेबां अगर यह रिवर्स बैस हो गई तो इस विल उफर फार्ड हमने का था या अफ़र फार्द की नहीं कर छूर्स फ्लो और नगल कि there is no output voltage from 0 to ty in next half cycle polarities will get reverse and if polarities get reverse then यहापर negative होजेगा यहापर क्या आजेगा आपका positive होजेगा now p is connected positive is connected with p type the diode becomes forward by c forward by c means it will offer small resistance with a very small resistance and it is very very small negligibly maximum current will flow और जब current इसमें से यहाँ पर आएगा बीटा तो इसके across हमें क्या मिल जाएगा output voltage मिल जाएगी and ty2 से t तक हमें output मिल जाएगी आप उल्टा भी कर सकते हैं यहाँ सरू में negative मांगर 0 सी ty2 तक दिखा दे हैं यहाँ ना दिखाएं एग ही बाद हो कोई दिखाएं यहाँ ना दिखाएं एग ही बाद हो कोई दिखाएं देख पाने क्या यह प्रोसेस नहीं चलता जाएगा इस तरीके से हैं कि वी गेट आउट पूट कोर्रस्पोंडिंग टू हाफ वेव ओनली हमारे पास जो होता है हाफ वेव के कोर्रस्पोंडिंग हमें क्या मिल रहा है बिटा हाउट पूट मिल रही है और इसलिए हम क्या कहेंगे बिटा इसको क्या बोलते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर बोलते हैं ठीक है नहीं इसलिए मैंने कहा था आपको ज्यादा फाइदया करेगी बिटा है एक्जाम के अंदर क्योंकि उसके अंदर मैथमेटिक्स ज्यादा है और इस यूनिट के अंदर आपके पास क्या है छब से पार ब सब्सक्राइद कर लुके दा हाफ गहां है एक अउपके जाह है सो इस्टिफेशन प्रराइब नुट स्यंक्राइब दो स्बॉस्टाइब नुट स्गरव डिटा हूँ अटर न्यूनिव Jest गोगन किटाँ नीस ये वह एकले तॉर पके लि도 So, it will offer low resistance, current will flow and hence we get output. So, in this way, we get output corresponding to half cycles only and that is why it is called half wave rectifier. ठीक है? मननी जिए हैं, अमनी क्या किया बिटा? Input voltage हमनी लगा रिखी, अमनी लगा रिखी, अमनी लगा दिया, आपके वाद जो भी, V, O, ठीक है, na, sin omega D. It is input AC voltage है, और में असी पुरा पड़ा, यह instantaneous value होती है, और यह क्या होती है, पीक value होती है, बास इस VNOT से confuse मतों, जन्हें बलकि इस VNOT को फुर्कोश और कर देते हैं, VNOT dash कर देता हूं, कभी confuse हो जाएं आप, यह तो peak value है इसकी, यह VNOT लिख देता हूं है, वहाँ उसको V, O, लिख रहे हो तो, ठीक है, maximum value, पर एक्षिल लोगी maximum का simple journal ही, हम ओई लिखते हैं, ओई लिखने दो पर, ठीक है, मैं लिख देता हूं, VNOT क्या है पीक value है, ओफ AC इंपूर, तो current कितना हो जाएगा दें, current की value क्या हो जाएगी है मेरे पास, इस VNOT sin omega t, upon, resistance, इसकी resistance RF पीटा, इसकी RL, तो reverse by AC में तो मैं मानना हूं कोई current इनी फ्लो करेगा, इट offers infinite resistance, तो उसको छोड़ देते हैं, तो यह RF और यह RL हो गया पीटा, तो यह गया हो गया, आपका RF, प्लस RL हो गया, यह इसको at the most क्या लिखा जा सकता है, it is I0, ठीक है न, and this is sin omega t, यह I0 जो हो गया, वो गया आपका V0, upon, RF plus RL, यह तो input voltage की बात चल गई थी, और यह क्या आपके आपके बास, peak value, current amplitude भी कहते थे हम इसको, peak value of output करें, ठीक है, और आप देख सकते हैं, current बेसक से unidirectional आ गया है, यह की direction में, direction change नहीं हो रही है, इसलिए DC है, लेकिन यह constant DC नहीं है, it is fluctuating DC, देखो 0, फिर plus, यह AC क्यों है, क्योंकि इसमें positive आप cycle भी है, इसमें negative आप cycle भी है, positive भी है और negative भी है लेकिन इसमें सरब positive आप cycle जाएगा, इसलिए इसको DC का जाएगा, क्योंकि negative भाफ cycle नहीं है, लेकिन यह DC constant नहीं है, बल्कि कैसा DC है, fluctuating DC है, और अगर fluctuating DC है हमारे पास, तो हम क्या करेंगे अब, इसके अंदर क्या निकालेंगे, इसके अंदर क्या निकालेंगे, जो output क्या है मेरे पास, इसके DC current आया है, लेकिन यह fluctuating आ गया, इसलिए मुझे इसके क्या निकालनी पड़ेगी, मैं इसको यू लिख सकता हूं, इंटरवल बनाओं तो देखो इसको, अगर मैं current को लिखना चाहूं पिटा, तो यू लिख लूँ, देखो, आई इसकल टू, आई नोट साइन उमेगा टी, इतना current flow कर रहा है मेरा circuit में, तीक है न, हाफ साइकल लिए, जीरो से टी वाइट रू तर, तीक है, और आधी हाफ साइकल में, जीरो हो गया, अब मर्जी है, आप काउग की सर्व, वहाँ पे कुछ उल्टा है, बिल्कुर उल्टा है भई, मैंने कहा था, आप कैसे भी कर लें, आप यू कर सकते हैं, तो सुरू में, यहाँ पे नेगिटिव दिखा देते हैं, तो यह पॉजिटिव हो जाता, तो फस्ट आप साइकल मे इसको जीरो कर देते हैं, और इसको यह रिवर्स कर लेते हैं, तो एक ही बात है, उसे ज्यादा कभी फ्रगनी पढ़ना है, ठीक है, कितना आएगा, पूरी साइकल के लिएवटा, एक साइकल के बात कर रहा हूं है, तो अब हमें क्या निकालने है, मैंने काई, यह फ्लक्श को थे ज़ें, चर्वी तो आगया है, क्योंकि आपको थे हमें भी अलिके में देता हूं, क्यों है, क्यों कि युणि डिरेक्शनल हे, डिपने नेगटिव पया था नहीं, डिसे बट कैसा है, फ्लक्शुएटिंग है, लग, फ्लक्शूेशं फ्लक्शुएशन हो रही हैं, स इसका integration कर दो हाइगाonne जीरो से टी तक क्या होगे तब क्या होता है total charge upon होजज़े गहां कुछ होता है चार्ट होता है चार्ज अपौन टाइम तो अगर निकालोगे तो क्या लिख गया आप टोटल चार्ज अपौन टोटल BET यह क्या होजेगा ऑड़ा हाई डी टी जीरो से पूरी साइकल लिए और अपोन टाइंट अब आप इसको इसको सोल करोगे इसको दो इंटर्वल से लिखो कि जीरो से टीवाई टू यह हो गया आई नोट साइन ओमेगा टी और प्लस टी वाई टू से ए तक लिगनी यह जीरो ह होजेगा है आप इंटिग्रेशन आप मैथ के स्टूडेंट है आप इस इंट्रवल को बदल कर भी कर सकते हैं ठीक है तो अब यह तो जीरो यह होगा है यह जम खतम इसकी करते हैं आई नोट भार साइन ओमेगा टी का जोब इंटिग्रेशन करेंगे आप लोग आइ नोट तो भार हो जएगा नीचे सेट भार है अंदर साइन ओमेगा टी का होता है मिनस में माइनस भी भार कोश ओमेगा टी भाय लगा पर चेक करते रहेगा इंटिगरेशन जीरो से टी बाई टी बाई टी का sin omega t का cos omega t और this is minus i0 by t और बिटा यह omega भार लूंग और omega होता है 2 pi by t put कर दो इसको 2 pi by t and this is cos of 2 pi by t into t 0 से t by यह cancel out बिटा idc आ गया minus i0 अजी यह देखो बिटा 2 pi बचा cos upper limit t के ज़िए t by 2 put कर दो minus lower limit cos 0 it is minus i0 by 2 pi इस 2 से 2 कट गया इस t से cos pi बिटा minus 1 minus 1 minus 1 और minus 1 minus 2 तो यह 2 हो गया 2 से 2 भी कट गया सीधा आ गया i0 by pi idc कितना आ गया i0 by pi आ गया और इसके अगर value put करना चाहेंगे इसको put करेंगे 2 point 3.14 तो यह value आजेगी मेरे पास 0.318 i0 average value of dc कितनी आई in half wave rectifier full wave में करेंगे तो second आप भी आजेगा ठीक है तो next class में जब होगा बताऊंगा यह क्या होजगा i0 by pi यह 0.318 times the i0 यह निकल लिया पिटा जो हमने output में dc करन्ट आया उसकी वो हमने निकाल ली average ठीक है dc किता average होती है लेकिन अगर ac की बात करो आपने जो input दिये वो तो ac है ठीक है वो ac करन्ट फ्लो कर रहे है input में तो आपने ac voltage लगा रखी है तो वो ac input supply कर रहे हैं ठीक है तो अगर ac की बात करें तो बिटामिन आपको पहले बढ़ाया भी है ac में क्या होती है rms voltage निकलती है ac की so let us find out the rms value of a second rms value of a second और वो ही बात बिटा है देखो कैसे करेंगे i rms निकालना है मैंने rms की फुल्पॉम्ती root mean square यानि मुझे root लेना है mean निकाल कर किसका लेगी निस बात square का mean निकालना है आपको ठीक है कि नहीं है तो आप क्या हो जगा 0 से 1 t by 2 i square dt plus t by 2 से t बिटा 0 dt और upon total time तो कितना ले रहे हैं t ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं बताओ एक पूरी cycle की बात कर रहे हैं बिटा और हम एक पूरी cycle की जब बात करेंगे किके न 0 से t by 2 तक अलग current जा रहा है t by 2 से t तक अलग जा रहा है तो ये क्या आज़ेगा देखा आपके बास हो गया क्या है पहले समझो root square root बिटा time से divide कर दिया total time से mean आज़ेगा इसले पास सरफ current का integration क्या था root mean नहीं था square नहीं हुआ लेकिन इस बार क्या कर दिया हमने current का square root mean square square का mean निकाल कर mean निकाल कर जिससे कि respect में integration क्या उसी से divide कर दिया और सारे का क्या ले लिया square root ले लिया ठीक है यह आगया हमारे पास this is power 1 by 2 बाद में ले ले लेंगे यह 0 से t by 2 बिटा i की value थी i note square भार ले लिया हमने it is sine square omega t dt ok और upon t और सारे का under root यह तो अट जाएगा ना इसका बार अब sine square का integration करना है हमने कैसे होगा sine square omega t का integration बताओ क्या करने sine square omega t के लिए 4 में लगेगा 1 plus cos square omega 1 plus आएगा की minus आएगा sine square omega t को cos में चेंज करेंगे यह 1 plus आएगा की minus जल्दी सी बताओ minus minus आएगा 1 minus cos 2 omega t dt विटा और यह limited 0 से t by 2 से t तक तो 0 है ने मिटा करने खीक है तो भाई यह आपके पास आजेगा में i rms it is i note square by t खीक है into बिटा dt का उजेगा t 0 से t by 2 और minus 0 मैं एक काम छोड़ रहा हूं करें तो आप कर गलें नहीं तो साइडे में लिख देना बस सीधा cos 2 omega t dt का 0 से t by 2 तक जब करेंगे ना जीरो आएगा यह रहा देखो सीधी बात कोस का करेंगे तो साइन आजेगा ठीक है और साइन का जिब करोगे ना सोल विड़ा तो आप करके देखना यह जैसे यहां पर तो क्या हो गए था 0 यह भी minus 1 और यह भी minus 1 पर वहां पर क्या हो जेगा करके दिखाएं एक्जाम में तो ठीक ना करके दिखाएं तो आपकी च्वाइस आप सीधा लिखने की होता है साइन पोस्टू में कर दिखाएं अब क्या हो गया अब क्या हो गया आपके आप्र लिमिट माइनस लोवर लिमिट आगी मेरे पास अब देखें पर जड़ा एक रपर नहीं कर पादी श्याद आपने फिसर देखो यह चेक करो मैंतमेटिकल लगती है फिसिक्स की नहीं साइन स्क्वेर ओमेगा टीक हो क्या है खाली यह लिखा जाएगा अब टू आपन टू हो राएगा ना भी एक टू हो राएगा अब ठीक है आई आर्म्स आगया अगया अगया तोब्स केरफुल होने वाली क्या बात है कुछ नजर आ रही है जर्नली हम क्या करते हैं विक्षे नमबर 3 तक हो गया था यह नमबर 4 और यह नमबर 5 मैं केरफुल होने वाली बात यह बिटा कि फुल साइकल के उपर जब आप निकालेंगे वेगी हमारी नेक्स तो आपने देखा है जल्द बाजे में कलती होते हैं तो इसले लिए निकाल प्यार फॉल अगर आगया दू अगर आप बात करें नेक्स्ट करें अब की बेए नंबर थ्री और पावर सप्लाइड इस पावर सप्लाइड तू रेक्टिफाइड तो बटा पावर जो सप्लाइड की हमने ठीक है अमने पावर तो हमने तो एसी की फॉर्म में दी ना फिर शुनु आप अपना चार्जर लगा रहे हो बिचले कबिल दे रहे हो सी थोड़ा सा ही दे रहा है विलकुल भी लेकिन हम एसी की फॉर्म में पावर दे रहे हैं तो उसका आई स्क्वेर अर्म तो यह और यह नहीं दोनों से रिज में नहीं होंगे यह वह समाल सम्टाइम वी नगलक्त लाश्ट में नगलक्ट करेंगे अब हैं नगलक्त नहीं कर रहा हूं देखो फूर्ट रिजिस्टेंस दो है आपके बाद circuit motor को resistance नहीं है एक क्या है यह forward reverse को थो छोड़ी तो जब reverse pricing आई कि जब तो current फ्लो नहीं करेगा जब current आगे नहीं जाएगा तो आप power loss होगा नहीं होगा जब तक current flow नहीं करेगा no heating is produced no power is required अब तो चाहिए ही current को flow करवाने के लिए तो अब क्या होगा विटा rf प्लस rl होगया मेरे पास इस डोकी आज़ो rf विल भी वेरी-वेरी small forward byasing resistance होती विटा इस वेरी-वेरी small होती और आई आरा मैस अभी अभी निकाला आपने आप वेव के case में i0 by 2 का square and this is rf plus rl ही आगे विटा i0 square by 4 rf plus rl यह हमने supply किया ठीक है power supply to directifier आगे हमारे पास and now average output average output power तो वो तो हमें DC की form में आईगी ना output तो क्योंकि rectifier का काम ही क्या होता है इससी को DC तो input जो थी supplied यानि कि यह तो क्या थी आपकी input power कितने दी ठीक है और आप हमें output जो हो तो हमने DC की form में लेनी है तो अभी आपने निकाला था DC और क्या इसमें इसका रोल आएगा नहीं क्योंकि पीटा हमारे तो effective तो कौन सी है जो यहाँ पर वोल ट्रेज आएगी यहाँ पर जो पावर डवलप होगी इसके अक्रों जो पावर डवलप होगी वो तो वेस्टेज है हीटिंग का काम कर रही है मेरे किसी काम की नहीं है वो ओके तो आउट्पुट में सब क्या है कि पीटा DC की फॉम में पहली बात तो और IRL तो IDC DC अभी अभी निकाला था I not by pi ठीक है this is I not by pi तो this is I not square by pi square into RL आगे हो and now comes out to be किसी भी device के हम क्या निकालते है पीटा efficiency निकालते है तो it is Rectifier efficiency और efficiency तो as usual हमेशा ही किसी भी device की बात कर लें बीटा आप efficiency हमेशा ही क्या होती है output upon input होती this is output क душौ में आपों निरों आपास अपनी पास यान लेकट गी नोन फिर्ष र्ल योपिसड भी एंच स्थे के अब ये आई नोट का स्क्वेर फोर उपर और और प्लस आरल नीचे बिटे आई नोट का स्क्वेर कैंचल आउट हो गया प्रफिशेंसी काम्स डाउट टूबी फोर बाई पाई स्क्वेर बिटे इन्टू आरल अपॉन आरेफ प्लस आरेल ठीक है यह आगे पिटा हमारे पास और इसको अगर आप स्वोल करेंगे पर्संटेज में करेंगे तो एंडर से मल्टिप्लाई करते हैं तो आजएगा फोर एंडर पाई स्क्वेर पाई स्क्वेर 9.8 के आसपास चला जाएगा इंटू आरेल अपॉन तो आपको पता ही है इतना परसेंट हो गया पिटा ही है तो फोर एंडर को पाई स्क्वेर से मल्टिप्लाई करोगी तो आजएगा विटा 40.6 परसेंट मैक्सिमम कितनी हो सकती एफिशेंसी मैक्सिमम तभी हो सकती मैं इससे कम ही होगी ना हिसाब से देखो यह वाला फेक्टर वन से चोटा है कि अग्या निचे आरफ प्लस आरल डिनोमिनेटर ने चोटा है कि एफिशेंसी एड़ दा मोस्त एंड मैक्सिमम पूछेंट था फोर्टी पाइंट सिक्स हो जाती है जो मैं आइडियल डायोड ले लूँ और आइडियल डायोड में आरफ की वैल्लू क्या हो जाती है जीर हो तो दस मैक्सिमम एफिशेंसी ओफ हाफ वेव रेक्टिफायर गैन बी 40.6% वेन आरफ इज नगलेक्टिव फोरोड बाइसिंग रिजिस्टेंस को आपने क्या कर दिया विटाओ नगलेक्ट कर दें जब जाकर आपके पास जो एफिशेंसी होगी वो 40.6% आईगी है हमारे पास ठीक है यह होगे बिटा नो विविल डिसकस यही सारी चीज़ें हमने फुल वेव रेक्टिफायर के लिए भी डिसकस करनी है और एक ट्रम मैं पढ़ाऊंगा दें रिपल फैक्टर लेकिन मैं ख और इसमें एक वर्यूज कर रहा हूं है इस इस काल्ड जेंटल टेपीं अभी मीनिंग समझ में आए अगे सेंटल टेपिंग डाइग्राम से तो तो देखो विटाविय आप आप कह रहे थे एक डायोड जो होता है वो हाफ वे फिलेट नेट पी कि देखो हमारे पास फुल वेव रेक्टिफायर की बात कर रहा है तो फुल वेव रेक्टिफायर में कितने डायोड यूज होंगे विटा दो डायोड यूज होंगे फुल वेव रेक्टिफायर ठीक है तो दो डायोड देखो आधा काम तो भाई है विटा हमारे पास एक स्टैप डाउन टांस्पोर्मर यह वो एससी सिग्नल है जिसको आपने रेक्टिफायर करना है विटा इसको यहाँ जोड दिया सेकेंडरी में नंबर ओफ ट्रंस काम कर देंगे और बस एक डायोड यहाँ जोड देंगे आफ और एक डायोड यहाँ जोड देंगे इक यहां चो चीज़ अ Yes, यहां रिये स्हौंज की कनेक्शन इसके सेंटर पर कर दिया और आमने जो secondary coil है आपकी फिटा उस secondary coil के center के उपर मेंकिता लगा दिया है यह connection किया इसलिए मैंने बोला था न आपी central tapping कि इसलिए क्या बोलते है कि इसलिया हम central tapping बोलते है ठीक है वही है बटा अगर मैं input दिखाऊ हो आपको कि इन्पुट की बात करूं है ठीक है इसने क्या मालिसी इंपुट है और अगर हम आउट पुट की बात करींगे करेंगे वरकिंग में कि वही साइकल्स बना लेंगे बावा विटा ऐसे किस्तेस बना लेंगे तो क्या हो देखो पिटा अगर हमारी फरस्ट आफ साइकल आई अगर आप करें फरस्ट आफ साइकल की वही मालेजी यह पीवन इस नेगेटिव पीटु इस पोजिटिव पीटु इस पोजिटीव तो ड्यू टू तो डू टू टू मुईच्व इंडेक्शन polarities will get reverse S1 क्या हो जाएगा आपका positive हो जाएगा और S2 negative हो गया अब उल्टा भी बोल सकते होगा ये positive ये negative कोई दिक्कल नहीं है ये positive हो गया तो ये D1 से connect हो गया तो D1 forward biased हो गया और D2 क्या हो गया negative से जुट गया reverse biased हो गया यहां से current चला देखो यह चला current पिटा और आप यहां पर आकर सारा current इधर बेंट हो जाएगा हो जाएगा ने हो जाएगा पिताओ क्यों नीचे की तरफ तो पिटा reverse biased में diode बैठा हुआ है ये current को flow ही नहीं करने देगा तो सारा current यह फ्लो कर जाएगा loop number 1 में flow करेगा and we get output आजएगी कि नहीं आजएगी बताओ spine के cross क्या आजएगी हमारे पास output आजएगी current इधर फ्लो कर रहा है फर्स्ट आप साइकल में पिटा ये किसकी विज़े से आई D1 डायोड की विज़े से आई D2 तो इसमें किसमें है D2 is reverse biased next up cycle में क्या होगा you know polarities get reversed पिटा और polarity reverse हो जाएगी यहाँ पर क्या जाएगा यह positive हो गया यह negative हो गया तो S1 acquires negative polarity S2 requires positive तो now negative जो हो गया पिटा तो D1 is in reverse biased D2 positive जो जोड़ गया is in forward biased दो current U चलेगा अगर मैं दिखाऊं आपको current U चलेगा यहाँ पर क्या फिट से divide होगा नहीं होगा पिटा यहाँ पर current divide क्यों नहीं होगा current divide यहाँ पर ठीक है क्योंकि उपर क्या चला होगा है reverse biased in में है पिटा और reverse biased in में है तो उपर तो current जाएगा निए सारा current दिधर चला जाएगा now see in case of this resistance the current is in same direction same direction में आ रहा है कि नहीं हारा बताओ पहले भी c direction में था अभी भी c direction में तो same direction में तो उसके लिए क्या होगा same direction में उपर चाहिए यह red वाले color की वाजासे है तो red वाले दिखा दिखा दिए यह d2 diode की वाजासे आई है और इसमें d1 is in reverse biased and now see this polarity विल भी क्या होगा पिटा again reverse in next half cycle means this phenomenon is repeated again and again so अगले बार हमें फिर्स से क्या मिल जाएगी पिटा output मिल जाएगी कोंचे यह वाल इस फिर आजएगी P1 negative S1 positive यह d1 forward biased आप फिर्स से आउट्पूट आजएगी यह d1 की विज़े से आजएगी और उस अगली आप cycle में देखो के पिटा तो वो किसे से आजएगी d2 की विज़े से आजएगी तो in this way you will found that we get output corresponding to full cycle that is why it is called भीटा full wave rectifier it is called full wave rectifier तो जैसे हमने half wave के लिए mathematics किया है भीटा अगली class में हम full wave के लिए mathematics करेंगे calculation करेंगे and then हम ripple factor calculate करेंगे करेंगे भीटा